नमस्ते दोस्तों। आज का ये छोटा सा वीडियो किस लिए होगा? मैं आपको रूल्स एंड रेगुलेशन बताऊँगी, पैरामीटर्स बताऊँगी, जितना भी हमने इंग्लिश में हमने ग्रुप में लिखा है वो सब हिंदी में होगा, ताकि जो लोग इंडिया से हैं, जैसे मेरी मदर हैं, मेरी आंटीज हैं, जो लोग और भी बाकी सब लोग भी जो इंग्लिश लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं पर उससे ज़्यादा हिंदी लैंग्वेज में कंफर्टेबल हैं, उनके लिए ट्रांसलेशन है। तो ये जो प्रोग्राम है 21 दिन का, उसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होंगे, हम ग्रुप में हिंदी में भी पोस्ट करते हैं और इंग्लिश में भी, पर अभी मैं हर वीडियो जो, हर पोस्ट जो मैं पोस्ट कर रही हूँ उसका एक छोटा सा वीडियो होगा शुरुआती दिनों के लिए। तो ये जो चैलेंज है, चैलेंज का क्या मतलब होता है? कोई गेम है, कोई चैलेंज है जिसमें आप फन करते हैं कि ऐसे नहीं कि आपके पास कोई लैक है, आपके पास पैसे की कमी है या पैसा आप चाहते हैं, वो ऑलरेडी आपके पास है। बैंक ऑफ यूनिवर्स में जितना आप लिखते जाते हैं अपने मन से, उतना पैसा आपके पास आ जाता है। लेकिन वो पैसा आप हाथ में कैसे पकड़ सकते हैं, वो आपके घर में बैंक में कैसे आ सकता है? बस वो पैसे की वाइब्रेशन से आपको अपनी वाइब्रेशन मैच करनी होती है। तो हुआ ना ये चैलेंज, क्योंकि हमारे पास, हम देख रहे हैं लैक है या पैसा नहीं है या जॉब नहीं है या काम नहीं है या फिर काम के साथ साथ आ, काम बढ़ नहीं रहा है, घट रहा है काम, या कुछ भी ऐसी अवेयरनेस हो सकती है। तो कुछ रूल्स होंगे, ऐसे रूल्स जो आप फॉलो करके उस पैसे को, उस अबंडेंस को, वो रिलेशनशिप्स को, वो आपकी बॉडी जिसकी चाहत आपको थी, वो बिल्कुल जीरो टाइम पे, उसी टाइम पे नाउ में होती है, वो अभी आपके पास होगी। तो वो चैलेंज है। तो हम जैसे जैसे प्रिपेयर करते जाएँगे अपनी बॉडी को, लाइक हम जब बॉडी बोल रहे हैं तो शरीर जो है ये आ, सिर्फ ये शरीर नहीं है। शरीर जो है, जो इमोशंस हैं आपके, जो आपके थॉट्स हैं, जो स्पिरिचुअल आपके कॉजल बॉडी है, वो हम जब योगा हम पढ़ते हैं या योगा आपने कई लोगों ने सुना होगा कि फिजिकल बॉडी होती है, इमोशनल बॉडी होती है, मेंटल बॉडी होती है, कॉजल बॉडी होती है, स्पिरिचुअल बॉडी होती है। तो पंच कोशास, पंच तत्व का ये शरीर है। वापस मैं चैलेंज पे लेके जा रही हूँ आपको। तो ये सब चीजें हम सुनते हैं कॉन्सेप्चुअल में कि हमने सुनी है। अब सुननी और बिलीव करनी एक बात है, और अपनी लाइफ में खुद के तन पे जीना दूसरी बात है। तो इस तरह से हम ये चैलेंज बोलते हैं कि जब जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं, इतने टाइम से सुन रहे हैं, क्योंकि किसी बड़े महान इंसान ने कहा था, इसलिए आप विश्वास भी कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने कहा है। लेकिन विश्वास क्यों करें जब तक कि आपकी लाइफ में आपने खुद एक्सपीरियंस नहीं किया है? तो इस तरह की हम गेम खेलना चाहते हैं। तो ये चैलेंज 21 दिन का है। 21 बार मैं कुछ कुछ टास्क आपको दूँगी, कई बार बोनस टास्क दूँगी, तो कुछ कार्य आपको करने होंगे। तो वो जितने भी चीजें लिखनी है उसके लिए एक अलग नोटबुक, नई किताब लगाएँ, नई नोटबुक लगाएँ, ताकि वो अपने हाथ से लिखें। जितनी बार आप हाथ से लिखते हैं आपका दिमाग उसमें एनर्जी डालता है। तो जब आप टाइप करते हैं थोड़ी एनर्जी डलती है उसमें, क्योंकि हम कह रहे हैं एनर्जी डलती है, डलती है, पर जब आपके कहने से होगा, पर जब आप हाथ से लिखते हैं तो आपका मोटर, सेंसरी, नर्वस सिस्टम सारा उसमें आ जाता है। तो आप एक बॉडी पे नहीं काम कर रहे होते, हर बॉडी पे काम कर रहे होते हैं। तो ये तो हुआ कि नई किताब लगाएँ, जो भी टास्क आपको दिया जाए वो करें, पर वो टास्क कब करें, एक ध्यान की ऑडियो या वीडियो होगी तो वो वीडियो लगा लें यूट्यूब पे, और यूट्यूब का लिंक होगा, वो उतने टाइम तक चलने दें जब तक आप काम कर रहे हैं। वो मेडिटेशन में बैठे हैं, 10-15 मिनट की मेडिटेशन होती है, इंग्लिश में भी है, ज़्यादातर इंग्लिश के लिंक हैं, लेकिन मैं उसको हिंदी में आप लोगों के लिए बनाऊँगी। जो लोग, जैसे मेरी मदर हैं, वो हिंदी से ज़्यादा कनेक्ट करेंगी। कई बार हम देखते हैं हमारे पास बुक्स रखी है इंग्लिश में, हमें आती है इंग्लिश, क्योंकि हमारी नेटिव लैंग्वेज है हिंदी, तो हम हिंदी में कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पे कई लोग मेरे वेस्टर्न फ्रेंड्स हैं यहाँ कनाडा और यूएसए से, तो वो इंग्लिश से ज़्यादा कनेक्ट करते हैं। तो लैंग्वेज एक मीडियम है हमारा, जिस भी लैंग्वेज में आपको लगता है कि आप कनेक्ट करते हैं वो वीडियो उठा लीजिए और वो मैसेज उठा लीजिए और उसको करें। तो हर दिन की एक कमिटमेंट रहेगी कि हाँ, हर दिन काम करने के बाद मैंने वो घोषणा करनी है ग्रुप में कि दिन ज़ीरो पूरा हो गया है, या आप ऐसे लिख सकते हैं आज का कार्य कंप्लीट हुआ। पर सबके लिए क्योंकि यूनिफॉर्म रहे तो एक हमने पैरामीटर्स आप ग्रुप के डिस्क्रिप्शंस में देखेंगे कि पैरामीटर्स में हमने लिखा है कि जब आपने कर लिया तो आप जताएँ कि हमने कर लिया, आप घोषणा करें कि दिन दिन ग्यारह पूरा हो गया है, या इस तरह से आप लिखें कि ये दिन पूरा हो गया, तो हमें समझ में आ जाएगा कि आप स्मूथली चल रहे हैं। जब आप नहीं लिखते तो एनर्जी ग्रुप की रुक जाती है, क्योंकि पूरा ग्रुप एक साथ, ये गेम है जैसे आप कोई ग्रुप गेम खेलते हैं ना, कोई अकेले की गेम नहीं है, तो एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ है, अचानक से कोई एक हाथ रुक गया, एक बॉडी रुक गई, तो कैसी एनर्जी चलेगी आपकी।
तो हमने सभी के लिए एक साथ चलना है और ग्रुप की तरह चलना है। तो जब आप रुक जाएँ, आपको कोई काम नहीं समझ में आए, आप मुझे मैसेज करें। ग्रुप में किसी से भी पूछ लें कि मैं यहाँ पे इस जगह पे रुका हूँ। और कुछ हम एक्स्ट्रा कमेंट्स हम नहीं करेंगे ग्रुप में, कोई गुड मॉर्निंग मैसेजेस नहीं भेजेंगे, कोई और मोटिवेशनल मैसेज नहीं भेजेंगे। इस ग्रुप को प्योर इसी तरह से रहने दीजिए कि काम दिया गया है, वो लिखें, मेडिटेशन करें और बताएँ कि ये काम हो गया। एक दूसरे को मोटिवेट कर सकते हैं कि आप देखते हैं कि ग्रुप में कोई है, मान लीजिए अर्जुन है, चेतना है, हरविंदर है, मान लीजिए आप इनको देखते हैं कि चार दिन इन्होंने मैसेज किया था, अब पाँचवें दिन इनका मैसेज नहीं आया, तो आप इनको मैसेज कर सकते हैं कि हे आप कहाँ पे हो, आप बिजी हो, परेशानी हो, परेशानी है, कहाँ रुक गए आप। तो बहुत ज्यादा समय नहीं लगता ये कार, काम करने में आपको पंद्रह से तीस मिनट। किस लिए? जो आपके अंदर है उसका वो ऑलरेडी अंदर है, पैसा ऑलरेडी अंदर है, खुशी ऑलरेडी अंदर है, वो प्रैक्टिस करके हम उसके साथ एक होना चाहते हैं। सिंपल है, पता चल गया। तो काम पूरा हो गया, ये कर दिया हमने, 24 घंटे का समय आपको मिला है। अभी मैंने लिखा है 9 पीएम पे मैं भेजूँगी क्योंकि कई लोग इंडिया के हैं, 9 पीएम भेजती हूँ तो उनकी मॉर्निंग होती है। और जब मैंने फर्स्ट अगस्त बोला तो यहाँ के हिसाब से 9 पीएम पे भेज दूँगी, पर लोग यहाँ पर भी कनाडा यूएसए में भी सुबह ही करते हैं। तो 9 पीएम एक सेफ टाइम है। पुराना ग्रुप जो हमारा अभी खत्म ही होने वाला है तो उसमें भी हम 9 पीएम भेजते हैं। तो उतना समय मैंने निकाला है। पहले हम मेडिटेशन करते हैं, फिर टास्क करते हैं और फिर वो ग्रुप में डाल देते हैं, ताकि एक एनर्जी जहाँ से जो सोर्स है, जैसे मैं सोर्स हूँ इस ग्रुप की, मुखिया बोल सकते हैं, ग्रुप का लीडर बोल सकते हैं, तो वो मैं हूँ। तो मैं अगर अपना काम करती हूँ तो मैं आपके लिए भी काम कर रही हूँ, पूरे ग्रुप के लिए काम कर रही हूँ। ऐसा ही आपके साथ है। आप अगर अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम तो कर ही रहे हैं, पूरे ग्रुप का काम भी आप कर रहे हैं। तो जहाँ पे कोई रुकता है तो आपने क्या करना है, उसको खो बोलना है कि चलो तुम भी चलो, तुम रुके कहाँ पे हो। और जब आप खुद रुके हैं तो डे जीरो है जहाँ पे मैं ये सारे पैरामीटर्स बता रही हूँ, आपने सारे रूल्स पढ़ लिए, आपने एग्री किया रूल्स को। एग्री करने के बाद आप कॉन्ट्रैक्ट्स कैसे निकल सकते हैं, हम निकलने नहीं देंगे आपको। अगर आपको सपोर्ट चाहिए तो हमें बताएँ। ग्रुप में किसी से किसी को भी रीच करें कि हाँ मुझे इस जगह प्रॉब्लम हो रही है, इसको बड़े उत्साह के साथ करें और यहाँ से शुरू करें कि आपको क्या चाहिए। ये अपने पार्टिसिपेशन में यहाँ पे आपके आप जो क्रिएट कर रहे हैं वो ऑलरेडी है, पर आपको डिक्लेयर करना है, घोषणा करनी है, मुझे ये चाहिए तो नहीं बोलूँगी। जैसे हम रेस्टोरेंट में बैठ के एटलीस्ट बोलते तो है ना, हमें क्या चाहिए? सब कुछ है, पड़ा हुआ है वहाँ पे, शायद बना नहीं है तो बनाना पड़ेगा आपके लिए, पर आप बोलते हैं ask and it is given कहते हैं इसको कि मांग, और हम ऐसे हिंदी में कई बार हम बोलते हैं, बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना पीक, वो भी सही है, पर यहाँ से कैसे कनेक्ट कर रहे हैं, आपके पास ऑलरेडी है, अंदर है। मान लीजिए आपने दो करोड़ रुपए मांगे, मान लीजिए आपने दो मिलियन मांगे और वो आपके पास है। दो मिलियन जब मैं बोल रही हूँ तो डॉलर बोल रही हूँ, दो करोड़ जब मैं बोल रही हूँ तो इंडियन रुपया बोल रही हूँ। अबंडेंस इतनी है कि आप जब मैं मांग ही सकती हूँ तो मैं उतना मांगूँगी जितना मुझे चाहिए, चाहिए मुझे सारा, तो आप वो मांगेंगे। आप ऐसे भी मांग सकते हैं कि हाँ ये बॉडी मुझे चाहिए, ऐसे बोलेंगे ये बॉडी मुझे चाहिए ना, ऐसे बोलेंगे कि ये बॉडी ऑलरेडी है, अब मैं देखना चाहती हूँ कि ये कहाँ पे है। तो कुछ हम टास्क बोल रहे हैं वो टास्क करेंगे तो आपका और उसका गैप बीच में बिल्कुल जीरो हो जाता है। And then you will see ये मेरे अंदर था, ये मैं हूँ। जब आप बोलते हैं ये मैं हूँ तो आप वो होते हैं। कई कंफ्यूजन आएँगे, कई लोगों के सवाल आएँगे, बट बिलीव यू मी बहुत लोगों के साथ बहुत मिरेकल्स हुए हैं और ये हमारी गेम ही है मिरेकल्स क्रिएट करने की। हम ये जान रहे हैं कि हम क्रिएटर हैं और हम कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं। लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, कॉन्ट्रास्ट आता है, क्योंकि जब नीचे आता है तभी आपको पता चलता है ऊपर जाना कैसा होता है। ऐसे आप ऊपर ही ऊपर रहते हैं तो आपको पता ही नहीं कि नीचे जाना कैसा होता है या ऊपर रहना कैसा होता है। सो वो कॉन्ट्रास्ट जरूरी भी है और अवेयरनेस भी जरूरी है। तो ये कुछ रूल्स थे हमारे कि जब आप एनर्जी रोक देंगे, काम नहीं करेंगे तो ग्रुप की एनर्जी रुकेगी। या तो मैं आपको ग्रुप से निकलने के लिए कहूँगी या आप खुद निकल जाएँ। अगर आप चाहते हैं कि हमसे बात करें कि यहाँ हम रुक गए हैं, हम आपको सोल्यूशन दे देंगे, बट अगर आप नहीं आते हमारे पास तब आपको ग्रुप से या तो आप निकल जाएं, कुछ भी पर्सनल नहीं है यहाँ पे, बट हम आपको बोलेंगे कि ग्रुप से निकल जाए तो हो सकता है कि तीस लोगों से शुरू हुई कहानी तीस लोग ही खत्म करें। हम यही चाहते हैं कि तीस लोग अगर शुरू हुए हैं तो तीस लोग ही पूरा करें इसको, सारे एक साथ हाथ पकड़ के चलें। बट आप देखेंगे कि सक्सेसफुल लोग कितने होते हैं संसार में। सक्सेसफुल लोग कम होते हैं क्योंकि कम लोग का इतना कमिटमेंट लेवल होता है कि वो जो कहें पहले दिन पे, अब बाद में कुछ भी हो जाए वो वो वही करेंगे कि उन्होंने कहा है। वो अपने शब्दों को रिस्पेक्ट करेंगे जो उन्होंने कहा था, प्राण जाए पर वचन ना जाए कह सकते हैं आप इसको। तो उनके शब्दों में इतनी पावर आ जाती है कि वो कहेंगे डायमंड और डायमंड पास में आ जाता है। तो ये सब हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और कुछ मुझे याद आएगा तो मैं और भी इंक्लूड करने की कोशिश करूँगी इसमें। So that's pretty much it तो तैयार हैं आप? जिन्होंने ये वीडियो देख ली है, वो ग्रुप में बोलें कि डे ज़ीरो इज़ डन कि आप एग्रीमेंट्स के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। Thank you so much and I am मैं बहुत ही खुश हूँ आपको वेलकम करने के लिए, आपका गाइड बनने के लिए। कोई क्वेश्चंस हो तो आप हमारे पास आ सकते हैं। Thank you and have a abundant day. Thank you.